नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं अपने political science का जो 11th class का जो आज एग्ज़ाम हुआ है एक दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट का question paper है, first शिफ्ट का जो question paper है उसको हम सॉल्व करने वाले हैं। तो बहुत सारे बच्चे हैं जिनका एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया है और बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर जल्दी से आप question paper को सॉल्व करवाइए। तो आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो को एंड तक देखना है। और 40 नंबर का आपको जो एग्ज़ाम हुआ है तो इसमें से आपको क्या करना था, 50 क्वेश्चन का उत्तर आप लोगों को करना था, ठीक। और उसको लगभग कन्वर्ट करा जाएगा और 40 मार्क्स में। तो आपको क्या करना है, 50 में से आप कितने उत्तर सही करके आए हैं मेरे को कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ, क्योंकि आप लोगों के लिए यार मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत किया, लगभग 3 महीने 4 महीने से आप लोगों के लिए लगातार वीडियोस बना रहा हूं। तो आप लोग कमेंट में अपने मार्क्स यार ज़रूर बताना, ठीक। तो चलिए दोस्तों, अब हम ज़्यादा समय को बर्बाद ना करते हुए सीधा हम अपने क्वेश्चन को देखना स्टार्ट करते हैं, question paper को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा अगर कुछ नए दोस्त साथी अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि मेरे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को इंग्लिश माध्यम और जो आ, हिंदी माध्यम के जो स्टूडेंट हैं सभी देख सकते हैं, क्योंकि आपको सिर्फ ऑप्शन मिलाना है, ठीक है ना। ऑप्शन दोनों ही माध्यम में सेम ही दिए होते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला हमारा क्वेश्चन था कि भारत में संविधान संशोधन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। कौन सा कथन सही नहीं है ये पूछा गया है। तो पहला है संविधान संशोधन की प्रक्रिया संसद से शुरू होती है, बिल्कुल सही है ये। दूसरा है संविधान संशोधन करने के लिए अनुच्छेद 368 में प्रावधान आ, दिया गया है, तो ये भी बिल्कुल सही है हमारा, ठीक। उसके बाद है संविधान संशोधन को पुष्ट करने के लिए जनमत संग्रह संग्रहण की आवश्यकता होती है। तो देखिए दोस्तों, संवैधानिक संशोधन करने के लिए या संविधान में किसी प्रकार का संशोधन करने के लिए हमें किसी प्रकार के जनमत संग्रहण की जरूरत नहीं होती है। हम चौथे ऑप्शन को भी देख लेते हैं। चौथा ऑप्शन है संविधान संशोधन विधेयक में राष्ट्रपति को पुनर्विचार करने का अधिकार नहीं होता है। सो गाइस, इसका जो हमारा वैसे सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। आ, कोई भी संवैधानिक संशोधन को करते समय हमें यहाँ पे जनमत संग्रहण करने की जरूरत नहीं होती है, यानी कि ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा जो दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 2 है स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति जो थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है कि संविधान सभा की बैठकों की अवधि कितनी कितनी रही। तो इसका जो सही उत्तर होगा 2 वर्ष 11 महीने 18 दिन, है ना। तो 2 वर्ष 11 महीने का जो आपका ऑप्शन सी है वो आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 दिया गया है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान सभा की डैश के सभापति थे। तो प्रारूप समिति, ठीक है ना। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, प्रारूप समिति के सभापति थे या प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारा, निम्न में से कौन सा सिद्धांत फ्रांस के संविधान से नहीं लिया गया है। तो देखो दोस्तों, फ्रांस के संविधान से हमने स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत को लिया है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आपका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आप जो पेन से लगा हुआ जो ये उत्तर है आप इसको लेकर ना चले, क्योंकि मैं अलग से आप लोगों को इंक से सही उत्तर आपको बता रहा हूँ। तो ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, मौलिक अधिकार वाला आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा सिद्धांत फ्रांस के संविधान से नहीं लिया गया है, ठीक है ना। तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का जो सिद्धांत है वो फ्रांस के संविधान से लिया गया है, मौलिक अधिकार नहीं लिया गया। मौलिक अधिकार का जो सिद्धांत है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है, आपको पता है ये बात। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है कि सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम मजदूरी से कम मजदूरी देना नागरिकों नागरिकों को प्राप्त किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार का, ठीक है। अधिकार वाले चैप्टर से था ये। उसके बाद क्वेश्चन है सात की, क्वेश्चन नंबर सात है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो इसका उल्लेख तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किया गया है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आठ है कि डैश के उपयोग के माध्यम से कोई भी नागरिक चुनाव लड़ने वाले किसी भी उम्मीदवार को वोट नहीं देने का विकल्प चुन सकता है, ठीक है। आप इलेक्शन वैसे आप वोट तो डालने जाते नहीं हो, लेकिन वोट डालते समय क्या होता है, अगर आपको कोई पार्टी, कोई उम्मीदवार आपको पसंद नहीं है तो आप किसी भी किसी भी पार्टी को आप वोट नहीं दोगे। आप क्या दबा के आ जाओगे, नोटा, है ना। इसका सही उत्तर ऑप्शन ये होगा नोटा, ठीक। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है हमारा, भारतीय संसद का ऊपरी सदन किसे कहा जाता है? तो देखिए दोस्तों, भारतीय संसद का जो ऊपरी सदन है वो राज्यसभा को कहा जाता है, ठीक है, और जो निम्न सदन है वो लोकसभा को कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत में निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। किसके परामर्श पे? तो मंत्रिपरिषद के परामर्श पे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संसद द्वारा चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन कब पारित किया गया? तो चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन को कब पारित किया था? उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, पंचायती राज को मजबूत बनाने के लिए संविधान संविधान संशोधन द्वारा कुल डैश विषयों को ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज किया गया है। तो देखिए पंचा देखिए पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत करने के लिए कुल मिला के उनतीस विषय को किसको सौंप दिया गया था, किसको, कौन सी मतलब राज्य सूची से लेके किसको कौन सी सूची में दर्ज कर दिया गया था, ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज कर दिया गया था। यानी कि ऑप्शन डी हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, उनतीस विषय हमारा सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पंचायती राज व्यवस्था की त्रिस्तरीय ढांचे में ऊपरले पायदान पर कौन सी संस्था आती है? ऊपरले पायदान पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों, ऊपरले पायदान मेरे हिसाब से सबसे ऊपरी पायदान आपको बताना है। तो सबसे ऊपरी पायदान जो है वो जिला पंचायत है, जिला पंचायत का है ना, सबसे ऊपरी पायदान जो है जिला पंचायत का है। उसके बाद हम बात करते हैं, जब आप उससे नीचे जाओगे तो मधले में आ जाता है मंडल, है ना, और उसके बाद सबसे नीचे आता है ग्राम पंचायत। तो यहाँ पे जिला पंचायत आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, महात्मा गांधी द्वारा डैश पुस्तक लिखी गई थी। तो महात्मा गांधी ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? हिंद स्वराज को लिखी थी, ठीक। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, संविधान सभा ने हमारे संविधान को कब अंगीकृत किया? अंगीकृत यानी कि अंगीकृत मतलब है कब उसको लिख दिया एक तरीके से। तो ये जो काम हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हो गया था। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे संविधान को अंगीकृत कर दिया गया था, यानी कि ऑप्शन हमारा सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद सबसे बेहतर शासन व्यवस्था किसे माना जाता है? तो सबसे बेहतर शासन व्यवस्था हम लोकतंत्र को मानते हैं, है ना। यहाँ पे राजशाही नहीं आएगा आपका, हम बताएंगे लोकतंत्र, ठीक है। लोकतंत्र को सबसे अच्छी शासन व्यवस्था माना जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हमारे संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय का उल्लेख है? राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सभी प्रकार के न्याय का उल्लेख है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा आपका सही उत्तर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, 10 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है मानवाधिकार दिवस। ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है हमारा 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ की डैश ने भारतीय अधिकार भारत मानव अधिकार की सार्वभौमिक घोषणा को स्वीकार किया और लागू किया। तो गाइस इसका सही उत्तर हो जाएगा सामान्य सभा में, ठीक है। सामान्य सभा में ये घोषणा की गई थी, इसको लागू किया गया था। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्न में से कौन सा राजनीतिक अधिकार है? राजनीतिक अधिकार तो देखो वोट देना, चुनाव लड़ना, राजनीतिक पार्टी बनाना, चुनाव प्रचार करना, ये सभी क्या है, राजनीतिक अधिकार ही है। यानी कि आपका जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो आ, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा सभी सही है, यानी कि ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, यदि आपके किसी कार्य के होने में सरकारी विभाग में सरकारी विभाग में विलंबन हो रहा है तो आप किस अधिकार का उपयोग कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सूचना का अधिकार, ठीक है। सूचना के अधिकार के माध्यम से आप क्या कर सकते हो, जानकारी प्राप्त कर सकते हो। ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, ग्रीन पीस संस्था किस क्षेत्र में कार्य करती है? तो ग्रीन पीस जो संस्था है वो पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य करती है। ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद देखिए यार, कुछ क्वेश्चन अगर गलत बता देता हूँ तो आप लोग मेरे को कमेंट में जरूर बताएं कि भैया आपने क्या किया है, इस क्वेश्चन का उत्तर गलत बताया है। मैं आपको अगर मेरे पास ओरिजिनल आंसर की आता है तो अगर एक आध क्वेश्चन गलत हो जाता है मेरे से जल्दबाजी में या फिर किसी भी कारणवश, तो मैं आपको कमेंट में आपको उसको सही उत्तर बता दूंगा। तो आप लोग मेरे को ज़रूर बता दें कमेंट में कि मैं आपने ये क्वेश्चन गलत बताया है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, औपनिवेशिक औपनिवेशिक शासन के कारण किस महाद्वीप के देशों के विकास की गति बुरी तरह प्रभावित हुई? एशिया, उत्तरी अफ्रीका, और उत्तरी अमेरिका। तो इस यहाँ पे मेरे हिसाब से जो सही उत्तर होना चाहिए एशिया और अफ्रीका, ठीक है। एशिया और अफ्रीका के अधिकांश जो देश थे वो उपनिवेश के कारण, क्योंकि उत्तरी अमेरिका में तो आपका जो संयुक्त राज्य अमेरिका है वो भी आ जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा विकसित है, है ना। तो लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पे पहला और दूसरा सही उत्तर होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होना चाहिए, सही उत्तर होना चाहिए। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, मानव विकास प्रतिवेदन वार्षिक तौर पर किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो मानव विकास प्रतिवेदन जो है वो यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है। ऑप्शन ये आपका यहाँ पे सही उत्तर होना था। उसके बाद 25 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्न में से कौन मौलिक अधिकार का सबसे सटीक वर्णन है? तो देखिए दोस्तों, मौलिक अधिकार की अगर सटीक वर्णन की बात करें, पहला ऑप्शन दिया गया है किसी व्यक्ति को प्राप्त समस्त अधिकार, ऑप्शन बी है कानून द्वारा नागरिकों को प्रदत्त समस्त अधिकार, और ऑप्शन सी है संविधान द्वारा प्रदत्त और सुरक्षित समस्त अधिकार, ठीक। उसके बाद है संविधान द्वारा प्रदत्त वे अधिकार जिन पर कभी प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। गाइस इसका जो मेरे हिसाब से सही उत्तर होना चाहिए वो डी होना चाहिए, ठीक। मेरे को वैसे ए ए कह रहा हूँ, सी और डी में थोड़ा लग रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से ऑप्शन डी यहाँ पे सही उत्तर होना चाहिए, ठीक। वैसे अगर मेरे पास आंसर की आता है, अगर इसमें कोई और उत्तर हुआ और सी होगा तो मैं आपको बता दूंगा वो उत्तर आपको सही, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है हमारा, कौन से अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है उसको सभी अधिकारों का एक तरीके से हृदय कहा जाता है, आत्मा कहा जाता है, क्योंकि इस अधिकार के माध्यम से आप कहाँ जा सकते हो, अगर आपके किसी भी मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो आप न्यायालय में जा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, न्यायिक पूर्वावलोकन की शक्ति का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? देखिए दोस्तों, न्यायिक पूर्वावलोकन की जो व्यवस्था है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है, यानी कि ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बयालीस क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन किस वर्ष पारित हुआ? तो गाइस इसका सही उत्तर आप, आपका होना था 1976, ठीक, 1976 में पारित हुआ था ये। दोस्तों क्वेश्चन नंबर उनतीस दिया गया है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है हमारा कि इजराइल की राष्ट्रीय विधायिका का नाम क्या है? तो इजराइल की राष्ट्रीय विधायिका का नाम है नेसेट। ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, परिसीमन आयोग का गठन कौन करता है? तो परिसीमन आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? परिसीमन आयोग का गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन इकतीस है, भारत में किस वर्ष मताधिकार के लिए आयु को इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दिया गया? तो उन्नीस सौ नवासी, है ना, ये काम कब किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही उत्तर होना था। उसके बाद आपको गलत कथन चुनना है, है ना। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में गलत कथन को चुनना है और कथन है, भारतीय संविधान ने लोगों को स्वतंत्रता की गारंटी दी है। ऑप्शन बी है स्वतंत्रता व्यक्ति का मौलिक अधिकार है। सरकार की नीतियों, ऑप्शन सी जो दिया गया है वो है सरकार की नीतियों का नागरिकों पर असर नहीं पड़ता। और ऑप्शन डी है राजनी, राजनीति किसी भी समाज का महत्वपूर्ण अंग है, यानी कि यहाँ पे आपका सही उत्तर होना चाहिए। पूछा गया है कौन सा कथन गलत है, ठीक है ना, ऑप्शन सी यहाँ पे गलत है। सरकार की नीतियों का असर क्या नागरिकों पर नहीं पड़ता है? यार पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे क्या होना चाहिए, सही उत्तर होना चाहिए। उसके बाद हम तैंतीसवें क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन दार्शनिक है? दार्शनिक मतलब एक विचारक, ठीक है। तो अरस्तु, सुकरात, प्लेटो, ये सभी क्या है, दार्शनिक है, सभी विचारक है, यानी कि हमारा यहाँ पे सही उत्तर क्या होगा, तीनों, ठीक है। ऑप्शन डी जो आपका दिया गया है फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, ये सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पे सही उत्तर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, विभाजन के बाद संविधान सभा के सदस्यों की संख्या दो सौ निन्यानवे रह गई थी। कारण दिया गया है कि विभाजन के कारण पाकिस्तान के क्षेत्र में चुनकर आए सदस्य भारतीय संविधान सभा के सदस्य नहीं रहे थे। देखिए यार, इन सभी क्वेश्चनों में कथन और कारण वाले में बहुत सारे बच्चे गलत करके आए होंगे। आपको कथन को सही से पढ़ना था और कारण को पढ़ना था। कथन को पढ़ने के बाद तो भाई पता लग रहा है कि हाँ भाई ठीक है कथन बिल्कुल, कारण को भी मैंने पढ़ा तो कारण भी मेरे को ठीक लगा, और कारण को जब पढ़ा तो मेरे को ये भी पता लग गया कि जो कथन ऊपर दिया गया है, अभी कथन जो दिया गया है उसका सही स्पष्टीकरण भी दे रहा है ये कारण, है ना। यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होना था यहाँ पे, सही उत्तर हो जाना था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस अधिकार क्या है? ऐसा दावा जिसका औचित्य सिद्ध हो, ऐसे हक जिसे समाज से मान्यता प्राप्त हो, ऐसी मांगे जो श्रेष्ठ मानव विकास के लिए अत्यंत क्या हो, आवश्यक हो। तो यार मेरे को तो तीनों ही सही लग रहा है भाई, ठीक है ना, मेरे को जो लग रहा है वो तीनों ही सही लग रहा है, यानी कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही उत्तर होना चाहिए, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, नागरिक स्वतंत्रता के अंतर्गत, नागरिक स्वतंत्रता के अर्थ में सम, सम्मिलित है विचारों की स्वतंत्रता या अभिव्यक्ति, असहमति प्रकट करने का अधिकार। तो यहाँ पे भाई आपका ए और बी, मतलब जो पहला और दूसरा जो दिया गया है वो दोनों सही है, यानी कि आपका क्या होना चाहिए, उत्तर सी सही होना चाहिए, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, नागरिकों को अपने अधिकारों पर लगाए जाने वाले नियंत्रणों के बारे में सदैव क्या रहना चाहिए, सदैव जागरूक रहना चाहिए, है ना। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद चिपको आंदोलन किस राज्य में आरंभ हुआ? तो चिपको आंदोलन आरंभ हुआ था उत्तराखंड से, ठीक, जिसमें आ, आ, जितने भी हमारे वन है उसको बचाने के लिए, पेड़ पौधों को बचाने के लिए लोग आ, पेड़ों से चिपक गए थे, इसीलिए इसको चिपको आंदोलन नाम दिया गया था, उत्तराखंड में चला था। उसके बाद है movement of survival of Ogoni people नामक आंदोलन किस देश में आरंभ हुआ था? तो ये नाइजीरिया में आरंभ हुआ था, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद अभिकथन है, नीति निर्देशक तत्व या सिद्धांत गैर न्यायिक न्यायिक अधिकार है।
गैर न्यायिक अधिकार, आई थिंक इसका मतलब होना चाहिए कि भाई नीति निर्देशक सिद्धांत, मैं बता देता हूँ क्या होता है। नीति निर्देशक सिद्धांत वो सिद्धांत है जो सरकार को क्या करती है, लोगों के कल्याण के लिए कुछ नीतियाँ उपलब्ध कराती है। लेकिन नीति निर्देशक सिद्धांत जो है संविधान में दिए तो गए हैं, लेकिन अगर नीति निर्देशक सिद्धांत का उल्लेख होता है तो हम न्यायालय में नहीं जा सकते, यानी कि ये गैर न्यायिक अधिकार हो गया। ठीक है, ये मेरे ख्याल से कथन तो भाई सही बोल रहा है। कारण क्या है, यदि सरकार किसी नीति निर्देशक तत्व को लागू नहीं करती है तो हम न्यायालय में जाकर मांग नहीं कर सकते हैं कि उसे लागू करने के लिए न्यायालय सरकार को आदेश दे। तो मेरे हिसाब से भाई इसका ऑप्शन ये सही उत्तर होना चाहिए। कथन और कारण दोनों सही है और कारण आ, सही तरह से कथन की व्याख्या करती है। ठीक, उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के लिए पृथक पृथक निर्वाचन मंडल को नहीं अपनाया। ठीक है, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के लिए पृथक निर्वाचन मंडल को नहीं अपनाया। अभी कथन बिल्कुल सही है। कारण की बात करें तो कारण है कि उनका विचार था कि यह व्यवस्था हमारे उद्देश्य को पूरा नहीं करेगी। तो ये एक पृथक निर्वाच निर्वाचन मंडल को ना अपनाने के पीछे जो मेन कारण था ये था कि पृथक निर्वाचन मंडल के कारण क्या होगा, हमारा देश जो है ना वो दो भागों में बढ़ जाएगा, मतलब एकजुट होकर नहीं रह सकता है। ठीक है ना, अब देश का विभाजन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे उनका विचार था कि यह व्यवस्था हमारे उद्देश्य को पूरा नहीं करेगी। ये थोड़ा मेरे को लग रहा है, डाउट लग रहा है इसमें। ठीक, मेरे हिसाब से इसका जो सही उत्तर होना चाहिए कि जो हमारा मतलब अभिकथन है, अभिकथन जो है वो बिल्कुल सही है, लेकिन कारण मेरे को गलत लग रहा है। ऑप्शन डी होना चाहिए। ठीक है, इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होना चाहिए। लेकिन जो भी मेरे पास जब भी इसका आंसर किया आएगा मैं आपको इसका सही उत्तर बता दूंगा इकतालीसवें का। आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बता दें, ठीक है, याद दिला दे बस आप। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि अभिकथन, अभिकथन क्या है, राजनीतिक सिद्धांत हम सभी के लिए प्रासंगिक है। प्रासंगिक मतलब होता है उपयोगी, जो हमारे लिए उपयोगी है। तो राजनीतिक सिद्धांत क्या है, सभी के लिए उपयोगी, कथन बिल्कुल सही है। कारण क्या है, राजनीतिक सिद्धांत से हमारे विचार परिष्कृत होते हैं। परिष्कृत मतलब शुद्ध होते हैं, या फिर हमें हमारे विचार ज़्यादा और ज़्यादा मतलब हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। ठीक है, और हम प्रभावी तरीके से संप्रेषण कर सकते हैं, मतलब बात विचार कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से इसका सही उत्तर होना चाहिए, बिल्कुल मैं कंफर्म हूँ, इसका सही उत्तर होना चाहिए। अभिकथन और कारण दोनों सही है, और जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या भी कर रही है, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होना चाहिए यहाँ पे, सही उत्तर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, तिरालीसवें क्वेश्चन है कि अधिकार राजसत्ता को खास तरीके से काम करने के कुछ वैधानिक वैधानिक दायित्व सौंपता है। बिल्कुल ये कथन बिल्कुल सही है। उसके बाद कारण है, अधिकार सिर्फ ये नहीं बताता कि राज्य को क्या करना है, वह सभी बताते हैं कि राज्य को क्या कुछ नहीं करना है। यानी कि यहाँ पे आपका कथन और कारण दोनों सही है, और कारण अभी कथन की सही व्याख्या करती है। ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम नंबर चौवालीस है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का संबंध किससे है? तो गाइस इसका सही उत्तर हो जाएगा पर्यावरण एवं वन्य जीव संरक्षण से। ठीक, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस दिया गया है, अभिकथन है, एशिया और अफ्रीका के बहुत से देशों के निवासियों का जीवन स्तर निम्न है। बात बिल्कुल सही है, मतलब अभिकथन बिल्कुल सही है। कारण की बात करते हैं, कारण है एशिया और अफ्रीका के बहुत से देशों में शिक्षा, चिकित्सा और अन्य सुविधाएँ काफ़ी कम है। मतलब ये अभिकथन भी सही है, कारण भी सही है, लेकिन कारण जो है अभिकथन की सही व्याख्या नहीं करती है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से इसका सही उत्तर होना चाहिए अभिकथन और कारण दोनों सही है, कारण सही तरह से अभिकथन की व्याख्या नहीं करती है, यानी कि ऑप्शन बी आपका यहाँ पे क्या होना चाहिए, सही उत्तर होना चाहिए। उसके बाद छियालीसवां क्वेश्चन देखते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक आदर्श विकास परियोजना की विशेषता है? टिकाऊ, न्यायपूर्ण हो, लोकतांत्रिक सहभागिता हो, तीनों ही सही है, यानी कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, भारत भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के अंतर्गत दिए गए सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार में क्या सम्मिलित है? तो ऑप्शन ए अल्पसंख्यकों की भाषा और संस्कृति के संरक्षण का अधिकार, दूसरा ऑप्शन दिया गया अल्पसंख्यकों को शैक्षिक संस्था स्थापित करने का अधिकार, और ऑप्शन तीसरा जो दिया गया धार्मिक मामलों का प्रबंध, यानी कि तीनों ही सही है। ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा इसमें, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से कब बाहर किया गया? तो गाइस इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठहत्तर, ठीक, उन्नीस सौ अठहत्तर में ये किया गया था, यानी कि ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही उत्तर होना था। उसके बाद चित्र आधारित क्वेश्चन देख रहे हैं। चित्र में आप चित्र को देख सकते हैं, इसका जो सही उत्तर होना था आपका, मतलब इसमें पूछा गया है कि चित्र के बीच में खड़े व्यक्ति क्या प्रयास कर प्रयास कर रहा है। तो ये प्रयास कर रहे हैं कि अलग अलग आकांक्षा जो आकांक्षाओं के जो बीच सामंजस्य है उसको बैठाया जा सके, यानी कि ऑप्शन सी इसका आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद जो दृष्टिबाधित बच्चे हैं उनके लिए जो क्वेश्चन दिया गया, हमारा राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका क्या होना था, सही उत्तर हो जाना था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास में अगर आप चित्र को देखो तो इसमें एक तरीके से चुनाव आयोग की बढ़ती हुई शक्ति को दिखाया गया है कि चुनाव आयोग की जब शक्ति बढ़ गई तो एक तरीके से नेता लोग क्या हो गए, बहुत ज़्यादा डर गए, है ना, यानी कि ऑप्शन ये आपका यहाँ पे क्या है, सही उत्तर है। उसके बाद जो दृष्टिबाधित बच्चे हैं उनके लिए क्वेश्चन दिया गया है कि राज्यसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवारों का न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? तो राज्यसभा का जो चुनाव है उसको लड़ने के लिए तीस वर्ष की आयु होना चाहिए, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में आप चित्र को देखिए, सही से दिख नहीं रहा है, लेकिन ये स्थानीय शासन वाले से है, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, जनता की स्थानीय शासन की उम्मीदवारों के बारे में ये आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका। उसके बाद पैराग्राफ पे आधारित क्वेश्चन है, आ, नहीं, अभी आया है कि प्रदेश की सरकार के दृष्टिबाधित बच्चों के लिए क्वेश्चन है, चित्र वाले क्वेश्चन की जगह पे, कि प्रदेश, प्रदेशों की सरकार के लिए डैश वर्ष पर एक प्रादेशिक वित्तीय आयोग बनाना जरूरी है। तो हर पाँच वर्ष में एक वित्त आयोग बनाना बहुत ज़रूरी है हर एक राज्य सरकार के लिए। अब ये पैराग्राफ को आप ध्यान से पढ़ लें, मैं सीधा इसका सही उत्तर बता देता हूँ आपको। बावन दिया गया है, क्वेश्चन बावन है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बिल किस वर्ष आया? तो अगर आप इसके पैराग्राफ को पढ़े, इसमें पैराग्राफ में इसका सही उत्तर दिया हुआ है, ठीक है। आप ऊपर बढ़ोगे तो अठारह सौ पंचानवे इसका पैराग्राफ में दिया हुआ है, यानी कि अठारह सौ पंचानवे आपका जो होगा ये ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाना था। उसके बाद है नागरिक की धारणा के संदर्भ में मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट किस वर्ष आई थी? तो ये भी इसी में दिया हुआ है, इसका सही उत्तर होगा 1928, ठीक, 1928 आपको इसका लगा देना है, तिरपन का 1928। उसके बाद क्वेश्चन है मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट में लोकसभा के लिए मतदान करने की आयु कितनी आ, कितनी प्रस्तावित थी? तो 21 वर्ष आपका यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। पचपन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन है, वर्तमान में भारत में आम चुनाव में मतदान के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो भाई अट्ठारह वर्ष है ना, अट्ठारह वर्ष की आयु के लोग क्या कर सकते हैं, चुनाव वोट डाल सकते हैं। उसके बाद अगला पैराग्राफ है, उससे उससे आधारित क्वेश्चन है, उसको हम देख लेते हैं। क्वेश्चन है इंटरनेट का इस्तेमाल करने वाले के लिए अंग्रेजी भाषा में कौन से शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? तो नेटिजन, ऑप्शन सी होगा आपका सही उत्तर। उसके बाद ऑप्शन जो स, आ, हमारा जो संतावन है, संतावन में भविष्य में इंटरनेट द्वारा व्यापार में क्या होगा, व्यापार में तेजी आएगी, यानी कि बढ़ोतरी होगी, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद अंठावन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अंठावन है, इंटरनेट के उपयोग ने पर्यावरण की रक्षा के लिए सक्रिय कार्यकर्ताओं का आपस में तालमेल क्या किया है, तालमेल आसान कर दिया है, है ना। इंटरनेट के माध्यम से आप आसानी से किसी से जुड़ सकते हैं, यानी कि अंठावन का ऑप्शन ये सही उत्तर होना था। उसके बाद है उनसठ, निम्न में से कौन सा एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है? तो एक पूछा है, वैसे मेरे हिसाब से तो भाई सारे व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम सभी क्या है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, यानी कि इस क्वेश्चन के हिसाब से आपका जो ऑप्शन दिया गया है option D first second third तीनों सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ है, इंटरनेट का प्रयोग करते समय निम्न में से क्या महत्वपूर्ण है? तो व्यक्तिगत जानकारी की सुरक्षा, व्यक्तिगत गोपनीयता, ये दोनों ही सही है, यानी कि ऑप्शन सी ए और बी दोनों सही उत्तर हो जाएगा। तो गाइस ये आपके फर्स्ट टर्म में जो क्वेश्चन साठ क्वेश्चन आए थे, आ, जो आपका मॉर्निंग शिफ्ट का जो question paper था उसको मैंने सॉल्व करवा दिया है। तो आप लोगों को कमेंट में क्या करना है, अपने मार्क्स को ज़रूर बताएं यार कमेंट में कितने मार्क्स आपके आने वाले हैं फर्स्ट टर्म में, ठीक है। इसके अलावा अगर दो चार क्वेश्चन अगर मैंने गलत बता दिया होगा तो मैं उसको कमेंट में ज़रूर आपको पिन कर दूंगा और आपको पता चल जाएगा उन सभी क्वेश्चन का उत्तर भी, जो भी मैंने बोला है कि भाई मेरे को कंफर्म नहीं है जिस क्वेश्चन का उत्तर, तो मैं आपको बाद में पिन करके बता दूंगा। इसके अलावा अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।
इसके अलावा जो इवनिंग शिफ्ट शिफ्ट का जो question paper है, यानी कि शिफ्ट टू का जो question paper है, वो भी मैं सॉल्व करवा दूंगा, उसकी वीडियो भी लगभग सात बजे तक आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।